Hello student, good afternoon. स्वागत है आप सभी का SSC wallah यूट्यूब चैनल पर मेरे साथ। और आज से स्टार्ट हो रहा है number system चैप्टर। रेलवे के सभी एग्जाम्स में आप लोगों ने देखे होंगे कि number system से क्वेश्चन जरूर आते हैं और number system खुद में ही एक बहुत बड़ा सा टॉपिक है। इसमें बहुत सारी वैरायटीज के कॉन्सेप्ट आप लोगों को पढ़ने पड़ते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को सारे के सारे कॉन्सेप्ट डिटेल में पढ़ा दूं ताकि आपके एग्जाम में एक भी क्वेश्चन number system का रह ना जाए। तो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को number system बिल्कुल पेड बैच की तरह मिलने वाला है और बहुत डिटेल में मिलने वाला है ये चैप्टर। तो बस आप लोगों को रेगुलर क्लास करनी है और मुझे कुछ चाहिए नहीं, मैं पहले भी आपसे बता चुका हूं। बस आप लोग रेगुलर क्लास करेंगे और अपना SELECTION श्योर करेंगे रेलवे के सभी अपकमिंग एग्जाम्स में। तो आर के, अंजना, प्राची, प्रिंस, सुजीत, वॉकर, सभी लोगों को welcome. बच्चा लोग, सभी लोगों को welcome. देखो यार, number system में फिलहाल आज हम लोग जो पढ़ेंगे वो क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स पढ़ेंगे, लेकिन ये आपको बता दिया जाए पहले ही कि number system में आखिरकार क्या-क्या चीजें पूछी जाती हैं। तो मैं आपको डिटेल में बता दूं आखिरकार number system में क्या-क्या आता है। तो आज की क्लास में क्या-क्या मिलने वाला है पहले ये जान लेते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स यानी कि नंबर्स कितनी वैरायटीज के होते हैं, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, इररेशनल नंबर क्या होते हैं, रेशनल नंबर क्या होते हैं, सारी की सारी चीजें, even number, prime number, composite number, सब कुछ मैं तुम लोगों को डिटेल में सिखाने वाला हूं। तो classification of numbers, rational and irrational number यानी कि परिमेय तथा अपरिमेय संख्या भी बढ़िया तरीके से आपको सिखाऊंगा। प्राइम एंड कंपोजिट नंबर यानी कि भाज्य तथा अभाज्य संख्या भी आप बहुत अच्छे से सीखेंगे। और फिर उसके अलावा आज की क्लास में प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी किए जाएंगे। इतनी सारी चीजें मिलनी है भाई साहब। तो क्लासिफिकेशन शुरू करने से पहले मैं एक बार तुम लोगों को यह बता दूं कि number system में कहां-कहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट क्लासिफिकेशन से आपका एक क्वेश्चन बन सकता है, जरूरी है, ठीक है। इसके बाद बच्चा लोग, आप लोगों को जो number system में क्वेश्चन पूछा जाता है, आपने हर एक एग्जाम में देखे होंगे कि आपको डिविजिबिलिटी रूल से क्वेश्चन जरूर मिलता है, यानी कि विभाजन के नियम आपको पढ़ना अति महत्वपूर्ण हो जाएगा, ठीक है। विभाजन के नियम से आप लोगों का क्वेश्चन जरूर मिलता है। विभाजन के नियम के अलावा आपको यूनिट डिजिट से क्वेश्चन मिलता है। यूनिट डिजिट यानी कि इकाई के अंक वाले जो क्वेश्चंस होते हैं वहां से आपको क्वेश्चन मिलता है, इकाई का अंक। फिर मैंने एग्जाम में देखे हैं आप लोगों के रिमाइंडर थ्योरम से भी आप लोगों का क्वेश्चन मिलता है। रिमाइंडर थ्योरम, रिमाइंडर थ्योरम यानी कि क्या होता है, शेषफल प्रमेय से भी आप लोगों को क्वेश्चन मिलते ही मिलते हैं, ठीक। और रिकरिंग डेसिमल, अशांत दशमलव, इनसे भी आपको क्वेश्चन मिलता है। रिकरिंग डेसिमल से आपको क्वेश्चन मिलता है।
आप लोगों को फैक्टर्स से क्वेश्चन मिलता है, number of factor, trailing zeros से क्वेश्चन मिलता है, मतलब बहुत बड़ा टॉपिक होता है ये। ट्रेलिंग जीरोस से क्वेश्चन मिलता है। ट्रेलिंग जीरोस के अलावा कभी-कभी आपको अरिथमेटिक में, आ, number system में एपी एंड जीपी इनसे भी क्वेश्चन मिलता है। तो इतने सारे टॉपिक होते हैं, अगर आप लोग पढ़ना चाहेंगे तो यकीन मानिए मैं आपको सारे के सारे चैप्टर एक एक क्रिस्टल क्लियर करवा दूंगा, अगर आप लोग रेगुलर क्लास में आते हैं तो। ठीक, अभी पूजा, प्रांजल, राहुल, आकांक्षा, पूजा सैनी, नितिन कुमार, शुभम कुमार, सभी बच्चों को समझ में आ गया? इतनी सारी चीजें पढ़नी है number system में, पढ़ना चाहोगे? पढ़ना चाहोगे फ्री में सारी चीजें डिटेल में अच्छे से, तो बस रेगुलर क्लास में जुड़े रहना और कुछ नहीं चाहिए। तो मैंने आपसे कहा था कि आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर, तो जल्दी से इस फोटो को समझ लेते हैं, जल्दी से इस फोटो को समझ लेते हैं, फिर डिटेल में भी आप लोगों को सारी चीजें समझाई जाएंगी। लेकिन ये फोटो थोड़ी सी अच्छी लग रही थी मुझे, तो मैंने आप लोगों के लिए ये फोटो भी लगा दी। इस फोटो को मैं एक्सप्लेन कर देता हूं, समझते चलिएगा। देखो यार, आपके number system में जितने भी नंबर्स होते हैं, जितने भी नंबर्स होते हैं, सबसे पहले आप उनको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक होते हैं रियल नंबर, हिंदी में जिन्हें कहा जाता है वास्तविक संख्याएं, और दूसरे होते हैं इमेजिनरी नंबर, जिसे हिंदी में कहा जाता है काल्पनिक संख्याएं। काल्पनिक संख्याएं, काल्पनिक संख्याएं। सबसे पहले बात आती है काल्पनिक संख्याएं क्या होती हैं। काल्पनिक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिन्हें हमें पढ़ना नहीं होता है। काल्पनिक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जिन्हें हमें नहीं पढ़ना होता है, क्योंकि ये हमारे सिलेबस में नहीं होती हैं, ये ओटा होती हैं। स्क्वायर रूट के अंदर अगर नेगेटिव वैल्यू पाई जाती है तो वो इमेजिनरी कहलाती है। बीएससी में, इंटर में, शायद बीटेक में आप लोगों ने पढ़ा होगा, ए प्लस आई बी के फॉर्म में जो नंबर होते हैं वो भी हमारे इमेजिनरी नंबर होते हैं, काल्पनिक संख्याएं होती हैं जो कि हमारे सिलेबस में नहीं होती हैं, तो इसको हमें कतई नहीं पढ़ना, काम का ही नहीं हमारे, क्यों पढ़ के समय खराब करेंगे। हमको पढ़ने कौन से होंगे? रियल नंबर। जो भी आप मैथ्स में पढ़ते हैं वो सारे के सारे नंबर जो हैं आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम में वो क्या है? Real number. Real number भी दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं परिमेय, रेशनल नंबर, हिंदी में कहा जाता है परिमेय, बहुत अच्छे से सिखाऊंगा आज, कोई डाउट रहने नहीं दूंगा। और दूसरा कौन सा होता है? अपरिमेय, परिमेय अपरिमेय। ठीक, तो सिंपल सी बात मेरे भाइयों, जिन नंबर को आप p बटे q के फॉर्मेट में लिख सकते हो, जहां पर q does not equal to zero, यानी q zero के बराबर ना हो, और p और q दोनों के दोनों आपके इंटीजर हो, p और q आपके दोनों के दोनों इंटीजर हो, और इंटीजर क्या होता है? पूर्णांक होता है। ठीक, इतनी चीज समझ में आई? बहुत अच्छे से सारी चीजें समझाते जा रहे हैं, लिखते चल रहे हैं, टेंशन ना लो। ठीक, परिमेय संख्या इंग्लिश में क्या कह रहे थे? रेशनल नंबर। जो बच्चा कह रहा है दिख नहीं रहा तो हम बताते चल रहे हैं ना, काहे परेशान हो। ठीक, रेशनल नंबर को दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, एक होता है फ्रैक्शन जिसे हिंदी में कहा जाता है भिन्न, और दूसरा होता है इंटीजर जिसे हिंदी में कहा जाता है पूर्णांक, पूर्णांक। ठीक, फ्रैक्शन में भी दो फ्रैक्शन होते हैं, प्रॉपर और इंप्रॉपर फ्रैक्शन, इससे क्वेश्चन नहीं आता। फिलहाल मैं आपको बता दूं कि जब भी आपका, जब भी आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से बड़ा होगा, no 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 no, उल्टा लिख दिया मैंने, जबकि आपका न्यूमरेटर डिनोमिनेटर से छोटा होगा, यानी कि अंश जो है वो हर से छोटा होगा, तो वो आपका प्रॉपर फ्रैक्शन कहलाता है। और यही अगर चार बटे तीन लिख जाता तो फिर वो इंप्रॉपर फ्रैक्शन हो जाता। यहां से आपके एग्जाम में ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनते। ठीक, उसके अलावा फिर इंटीजर क्या होता है, रेशनल इरेशनल क्या होते हैं, पॉजिटिव इंटीजर क्या होते हैं, जीरो क्या होता है, नेचुरल नंबर क्या होते हैं, होल नंबर क्या होते हैं, उसके लिए हम सीधे चलेंगे अगले पेज में। ठीक, non terminating and non repeating numbers are called irrational number. Very good Rahul Prakash, बहुत बढ़िया। अरे ठीक है ना, चलो पीडीएफ मिल ही जाएगा तुम लोगों को, तो काहे परेशान हो, पीडीएफ तुम लोगों को मिल ही जाएगा। सबसे पहले हम आ जाते हैं इंटीजर, जो हम लोगों ने अभी इंटीजर छोड़ रखे थे। इंटीजर को थोड़ा डिटेल में समझते हैं। इंटीजर को हिंदी में कहा जाता है पूर्णांक। पूर्णांक बीच में क्या आता है जीरो, यहां क्या होता है वन, यहां क्या होता है टू, यहां क्या होता है थ्री, यहां क्या होता है फोर, और इनफाइनाइट तक ये जाती है। यहां माइनस वन, यहां माइनस टू, यहां माइनस थ्री, यहां माइनस फोर, ये भी इनफाइनाइट तक जाता है। ठीक, कई बच्चे यूट्यूब पे केवल क्वेश्चंस और प्रैक्टिस करने आते हैं, तो बेटा मैं तुम लोगों को मैथ सिखा रहा हूं, प्रैक्टिस करवाऊंगा, लास्ट में क्वेश्चन कराऊंगा, लेकिन अभी पढ़ लो, कॉन्सेप्ट सीख लो, ज्यादा जरूरी है, बहुत काम आता है। ठीक, इसमें ये जितने भी नंबर लिखे हैं ना, ये सारे के सारे इंटीजर यानी कि पूर्णांक कहलाते हैं। वन टू थ्री फोर सारे के सारे पूर्णांक है। जीरो भी एक इंटीजर यानी कि पूर्णांक है। उसके अलावा minus one, minus two, minus three. अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे, सारे के सारे इंटीजर रेशनल नंबर है या नहीं है? क्वेश्चन आपसे, सारे के सारे इंटीजर, सारे के सारे पूर्णांक रेशनल यानी कि परिमेय है या नहीं है? क्वेश्चन बताइए। सारे के सारे इंटीजर यानी कि पूर्णांक रेशनल नंबर है या नहीं है, बताइए। छोटी छोटी चीजें। All integers are rational number, yes बिल्कुल है। ठीक, अगर अब मैं इसी का उल्टा पूछूं, क्या सभी रेशनल नंबर इंटीजर हैं? क्या सभी रेशनल नंबर यानी कि क्या सभी परिमेय संख्याएं इंटीजर यानी कि पूर्णांक हैं? क्वेश्चन बताइए, क्या सभी रेशनल नंबर पूर्णांक हैं? नहीं, क्योंकि रेशनल नंबर में पूर्णांक भी आते हैं और भिन्न भी आते हैं। ठीक, तो सभी इंटीजर रेशनल नंबर हैं, लेकिन सभी रेशनल नंबर इंटीजर नहीं है, ये चीज याद रखिएगा। ठीक, इतनी बारीकी कोई नहीं सिखा रहा तुम लोगों को आजकल के जमाने में। तो ये जो नंबर होते हैं वन से स्टार्ट होने वाले, ये नंबर हमारे क्या कहलाते हैं? नेचुरल यानी कि प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल यानी कि प्राकृतिक संख्याएं। ठीक, इसी में अगर हम वन ऐड कर दें, अगर हम वन ऐड कर दें तो ये क्या कहलाने लगती हैं? पूर्ण संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, जिसे इंग्लिश में कहा जाता है होल नंबर, होल नंबर। ठीक है, ठीक है। और ये सारे के सारे हमारे नेगेटिव इंटीजर हो जाते हैं, सारे के सारे हमारे नेगेटिव इंटीजर हो जाते हैं। ओके, तो इतना आपको इंटीजर में सीखना था। फिर एक चीज और सिखाता हूं आप लोगों को। अभी आप लोगों ने देखा था थोड़ा सा कंफ्यूजन थे आप लोगों के बीच में, मन में थोड़ा सा कंफ्यूजन था परिमेय तथा परिमेय तथा अपरिमेय को लेकर, परिमेय तथा अपरिमेय को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूजन था, परिमेय तथा अपरिमेय। इंग्लिश में क्या कहते हैं? रेशनल तथा इरेशनल नंबर, रेशनल तथा इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर। समझना, बहुत प्यार से चीजें सिखा रहा हूं, सुनते जाना। रिलेशन नंबर कौन से होते हैं मैथ्स बाय यादव जी? रिलेशन नंबर पूछ रहे हो तुम, ये तो हमको भी ना पता। देखो एक बात बताओ मुझे, पहली चीज तो ये क्लियर है कि सारे के सारे इंटीजर जितने भी हमारे पूर्णांक होते हैं वो क्या है? रेशनल नंबर है। जीरो रेशनल नंबर है कि नहीं है? जीरो रेशनल नंबर है या नहीं है? जीरो रेशनल नंबर है या नहीं है बताओ। जीरो को क्या कहोगे? जीरो रेशनल नंबर है या नहीं है? एक अच्छा सा क्वेश्चन, जीरो रेशनल नंबर है या नहीं है बता दो। जीरो इज रेशनल नंबर, क्योंकि जीरो को भी तो आप zero upon one, zero upon two, zero upon three, zero upon four लिख सकते हो, तो जीरो भी आपका रेशनल नंबर होगा। ठीक, जीरो इंटीजर है, यस, जीरो इंटीजर भी है, बिल्कुल है। ठीक, अब सुनो मेरी बात ध्यान से, आपके दशमलव कितने तरीके के होते हैं? दशमलव कितने तरीके के होते हैं? दशमलव, डेसिमल नहीं पता ना, सीखते जाओ आज सारी चीजें। फर्स्ट टाइप के डेसिमल 0.125 लिखा हुआ है या 0.6257 लिखा हुआ है। क्या कहलाते हैं ये वाले? ये कहलाते हैं टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग, ठीक, टर्मिनेटिंग डेसिमल है। अगर मैं आपसे कहूं कि इसको भिन्न में बदल दीजिए तो आप फौरन बदल देंगे 125 बटे एक हजार, तुरंत बदल देंगे, आपको टाइम नहीं लगेगा, चंद सेकंड में आप बदल देंगे। मैं आपसे कहूं कि इनको बदल दीजिए 6257 डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा 10,000, तुरंत बदल दिया। तो भैया पहला वाला भी देखो P बटे Q के फॉर्मेट में लिख गया, दूसरा वाला भी भैया P बटे Q के फॉर्मेट में लिख गया। जब ये लिख गया तो ये नंबर कौन से कहलाने लगे? रेशनल नंबर कहलाने लगे। बात समझ में आई कि नहीं आई?
बात समझ में आई कि नहीं आई? सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, टेंशन ना लो, सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। ठीक, दूसरा वाला डेसिमल कौन सा होता है बच्चा लोग? एक नंबर लिखा हुआ है zero point three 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 और लिखे हुए हैं zero point four three four three four three four three four three, या फिर लिखा हुआ है zero point four sixty eight six eight six eight six eight six eight six eight six eight. क्या इन नंबर को पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में लिख सकते हैं? क्या इन नंबर को फ्रैक्शन यानी कि भिन्न में लिख सकते हैं? क्या इन नंबर को हम लोग फ्रैक्शन यानी कि भिन्न में लिख सकते हैं? आकांक्षा ने तो कह दिया कि नहीं होगा, ये अशांत दशमलव कहलाते हैं, बिल्कुल सही है। कुछ बच्चे कह रहे हैं लिख सकते हैं, कुछ बच्चे कह रहे हैं नहीं लिख सकते, इसीलिए कह रहे हैं ना सीखो आज तुम लोग, आज तुम लोग गणित सीखो, याद रहेगा number system किससे पढ़ा था तुमने। जवाब ये क्या लिखा हुआ है 0.3 बार, इस तरह से भी तो लिख सकते हैं। अशांत दशमलव, रिपीटिंग रिकरिंग डेसिमल, 0.3 यानी कि तीन बटे नौ, ये क्या लिखा है 0.43 बार, क्या हो जाएगा 43 अपॉन नाइनटी नाइन। फिर ये क्या लिखा है 0.468 बार, कितना हो जाएगा चार सौ चौसठ बटे नौ सौ। अब लोगों को ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता, तो ये हम सिखाएंगे आपको, ये हम सिखाएंगे आप लोग कि क्यों तीन बटे नौ करते, क्यों तैंतालीस बटे नब्बे कर सकते हैं, क्यों चार सौ चौसठ बटे नौ सौ कहां से आया, ये भी हम ही सिखाएंगे। जब रिकरिंग डेसिमल पढ़ेंगे और रिकरिंग डेसिमल के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तब ये चीजें हम ही आपको सिखाएंगे, आपको भटकने की जरूरत कतई नहीं है। ठीक, फिलहाल इतना जान लीजिए कि इन नंबर को भी आप भिन्न में बदल सकते हैं। ये भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो सकता है, ये भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो सकता है, ये भी फ्रैक्शन में कन्वर्ट हो सकता है। कैसे कन्वर्ट हो सकता है ये सब तुम्हारा भाई तुमको सिखाएगा। तो जब ये भी भैया पी अपॉन क्यू, ये भी पी अपॉन क्यू, ये भी पी अपॉन क्यू, तो जब सारे के सारे पी अपॉन क्यू हैं, इसका मतलब ये वाला भी कौन सा हो गया, रेशनल नंबर हो गया। हो गया ना रेशनल नंबर, बताओ कोनो दिक्कत तो नहीं, रेशनल नंबर हो गया ना ये वाला। ठीक, तैतालीस बटे नब्बे नहीं आएगा बेटा, तैतालीस पूरा पूरा रिपीट हो रहा है तो तैतालीस बटे निन्यानवे आएगा बेटे। ठीक है, देखो अब तिसरका वाला देख लो जरा, तिसरका वाला कौन सा होता है, zero point four three seven eight nine two one five four eight double dot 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 चलता चला गया। यहां पे नौ सौ, हाँ सही कह रहे हो, यहां पे नौ सौ नब्बे होगा।
यहां पे 990 होगा, सही कह रहे हो, ठीक। वो क्या हो रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा, वो तो वो तो टर्मिनेट हो ही नहीं रहा। जब वो टर्मिनेट भी नहीं हो रहा, वो रिपीट भी नहीं हो रहा, तो उसे क्या कहेंगे? Non terminating non repeating decimal, अशांत कह लो, कुछ कह लो, बस सीधी सी बात कहने का यह है कि इसको आप p बटे q के फॉर्मेट में नहीं लिख सकते, और जब नहीं लिख सकते तो यही नंबर हमारे कौन से कहलाते हैं? इर्रेशनल नंबर। इर्रेशनल, जिसे हिंदी में हम क्या कह रहे थे? अपरिमेय संख्या। इसके एग्जाम्पल होते हैं पाई, पाई के अलावा under root two, under root three और भी बहुत सारे। क्लियर हो गया? आज के बाद कभी भी जिंदगी में कंफ्यूजन तो नहीं रहेगा कि कौन से नंबर रेशनल होते हैं, कौन से नंबर इरेशनल होते हैं। कभी भी जिंदगी में कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा ना कि कौन से नंबर रेशनल होते हैं और कौन से इरेशनल होते हैं। याद रहेगा जिंदगी भर। ठीक बेटा, इसको कन्वर्ट करके बताओ प्राची, अगर तुम इसको कन्वर्ट कर सकती हो तो बताओ। अगर ये रिपीट हो रहे होते तो, तो हम कर देते, ये 9 वाले मेथड से डिवाइड कर देते। अगर ये हमें पता होता कि कहां तक डिवाइड हो रहा है तो हम बटे डबल जीरो लगा देते, लेकिन इसको तो हम कुछ भी नहीं कर पा रहे ना। जब कुछ भी नहीं कर पा रहे तो नॉन रिपीट वो हो गए आपके इरेशनल नंबर। ठीक, अच्छा आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछा जाए, छोटा सा क्वेश्चन अभी अभी मैंने समझाया है, पाई क्या है? पाई क्या है? रेशनल और इरेशनल। पाई क्या है? रेशनल और इरेशनल। बाईस बटे सात क्या है? रेशनल और इरेशनल। बाईस बटे सात क्या है? रेशनल और इरेशनल। तीन दशमलव एक चार क्या है? रेशनल और इरेशनल। आज के बाद कोई कंफ्यूजन रही नहीं दूंगा बेटा तुम्हें, इतना बढ़िया तरीके से तुम्हें रेलवे की तैयारी करवा रहा हूं कि कभी जिंदगी में गलत नहीं करोगे इस पे। चलो बताओ बताओ, rational irrational. Maths by Yadav ji सिखाएंगे, सबका टाइम आने दीजिए, सब कुछ सिखाएंगे, वक्त आने दीजिए, बस वक्त आने दीजिए। जवाब कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, सॉल्यूशन कुछ पता नहीं, सॉल्यूशन जो पता तो क्वेश्चन क्या था पता नहीं है ना। मजा आया? देखो पाई इरेशनल, बाईस बटे सात रेशनल, तीन दशमलव एक चार भी रेशनल। अब सर जी ये तो धोखा हो गया, सर जी बचपन से पढ़ते आए, सर जी कसम बता रहे बचपन से पढ़ते आए, क्वेश्चन में लिखा होता था बाईस बटे सात, सर जी क्वेश्चन में लिखा होता था तीन दशमलव एक चार, फिर सर जी ये कैसे हो सकता है कि पाई रेशनल है नहीं है, पाई इरेशनल है और बाकी सब रेशनल है, ये कैसे हो सकता है?
है मन में डाउट? तो बच्चा लोग कभी भी ध्यान देना, हमेशा ये लिखा होता था टेक पाई बराबर बाईस बटे सात, टेक पाई बराबर तीन दशमलव एक चार। इसका मतलब यह हो जाता है कि पाई की एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती है बाईस बटे सात, पाई की लगभग वैल्यू बाईस बटे सात होती है। समझ में आया? पाई की लगभग वैल्यू जो होती है वो तीन दशमलव एक चार होती है, एग्जैक्ट वैल्यू नहीं होती है। हम क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए बाईस बटे सात या तीन दशमलव एक चार ले लेते हैं, लेकिन पाई की एग्जैक्ट वैल्यू ना तो बाईस बटे सात होती है ना तो तीन दशमलव एक चार होती है, ये दोनों के दोनों अप्रोक्सीमेट वैल्यू होती है। ठीक है, आज के बाद तो नहीं भूलोगे, कभी भी कोई कंफ्यूजन तो नहीं रहेगा, हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा। बढ़िया, ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। इवन एंड ऑड नंबर, ये तो लगभग सभी को ही पता होगा, इसको ज्यादा लंबा बताने की जरूरत नहीं है। सम तथा विषम संख्या, सम तथा विषम संख्या। सम कौन से? जो दो से डिविजिबल हो, जो दो से विभाजित होंगी वो सम संख्याएं कहलाएंगी, और जो दो से विभाजित नहीं होंगी, जो दो से बच्चा लोग विभाजित नहीं होंगी वो संख्याएं विषम संख्याएं कहलाएंगी। किसी को कोई दिक्कत? पाई इरेशनल है, बाईस बटे सात रेशनल, तीन दशमलव एक चार रेशनल। ठीक, समझ में आ गया? अच्छे से समझ में आ गया। जो संख्याएं दो से विभाजित होती हैं वो सम संख्याएं यानी कि इवन नंबर कहलाती हैं, जो संख्याएं दो से विभाजित नहीं होती हैं वो विषम संख्याएं कहलाती हैं। ठीक, लास्ट के डिजिट क्या होने चाहिए? Zero two four six eight, ये लास्ट के डिजिट होने चाहिए। यहां पर लास्ट के डिजिट क्या होने चाहिए? One three five seven nine. Last में अगर ये नंबर पाए जाते हैं तो विषम संख्या है, ये नंबर पाए जाते हैं तो सम संख्या है। सिंपल सी बात, ये सभी को आता है, ये सभी को आता है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अच्छा, एक लप्पू सा क्वेश्चन पूछा गया था आरआरबी एनटीपीसी में, जरा इस लप्पू से क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हो तुम लोग? एक्स माइनस टू लिखा हुआ है। आरआरबी एनटीपीसी में यह क्वेश्चन पूछा गया था, जरा इस प्रश्न का उत्तर दे पा रहे हैं सब लोग? वक्त बदलने के लिए वक्त चाहिए, बिल्कुल। इसका आंसर इतने बढ़िया तरीके से पढ़ा रहे हैं, फिर भी अगर तुम लोग नहीं पढ़ रहे तो रेलवे का बैच ही बंद करवा देंगे, सच में इतना बुरा लग जाएगा अब हमको। इतने डिटेल से पढ़ा रहे हैं कि अगर रेलवे का बैच बंद कर देंगे, सच बता रहे हैं तुम नहीं पढ़ोगे तो। वॉकर, शिवशंकर, सितेश, स्वाति, सपना और सुतर, प्रांचल, आकांक्षा, खुशबू, राहुल, सभी बच्चे आए करो डेली यार, इतनी मेहनत से पढ़ा रहे हैं डिटेल में। देखो यदि एक सम संख्या है, सम संख्या मान ली दो, तो क्रमागत विषम संख्या क्या होगी? दो के बाद क्रमागत विषम संख्या कौन सी आती है? तीन। दो के बाद अगली सम संख्या क्या आती है? चार। दो के बाद अगली विषम संख्या कौन सी आती है? तीन। तो हमें विषम संख्या चाहिए ना, दो से तीन कब मिला? जब आपने इसमें एक ऐड कर दिया, यानी कि करेक्ट आंसर कितना? X plus one, X plus one, option number B correct है। बस हो गया, डन, डन है, डन है। हाँ जी Pranjal, very good, option number B done है बच्चे लोग। ऑप्शन नंबर बी को सबमिट कर दो। अड़सठ परसेंट लोगों ने सही आंसर दिया, कुछ लोगों ने गलत आंसर भी दिया। KGS Walker, Anjana, Khushboo, Desi boy, Stuart Little, Swati, Sapna, Sutar, Pranjal, Rahul, Vijendra, Nitin. बढ़िया बढ़िया बढ़िया। ठीक, एक और क्वेश्चन है इवन ऑड से, जरा इसका भी आंसर देके सभी बच्चे बताएंगे क्या? इवन ऑड से एक और क्वेश्चन पूछा गया है, जरा इसका भी आंसर देकर बता दीजिए सभी बालक एवं बालिकाओं। बताओ। बढ़िया प्रांजल, ए के फोर्टी सेवन, बढ़िया। चलो जल्दी से इस प्रश्न का भी उत्तर देके बता दो क्या आ रहा है। फिर सारी चीजें अच्छे से सीख लो, number system की जिंदगी में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए तुम लोगों को। फिर से एक आसान सा क्वेश्चन है, दिल्ली पुलिस में यह क्वेश्चन पूछा गया था। I hope सभी बच्चे इस क्वेश्चन का चुटकियों में आंसर दे सकते हैं। देखें, एक्स और वाई दो सम संख्याएं हैं, हमने मान लिया एक्स बराबर दो मान लिया और चलो वाई बराबर चार मान लिया, कोई दिक्कत? मान लिया, अपनी मर्जी है, अपना कुछ भी कर सकते हैं। एक्स की power y, option number A है, तो दो की पावर चार, दो की पावर चार क्या मिलेगी? सम संख्या मिलेगी ना, विषम तो नहीं मिल सकती। बी एक्स वाई, तो दो गुणे चार करोगे, दो गुणे चार क्या मिलेगा? आठ मिलेगा, आठ क्या होता है? सम संख्या होती है। ऑप्शन नंबर सी में आ जाओ, दो प्लस चार और दो गुणे चार आठ, आठ दो दस चार चौदह, क्या मिलेगा? सम संख्या मिलेगी, तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। बस हो गया। और करके भी देख लो, ऑप्शन नंबर डी में रखोगे तो दो प्लस चार प्लस एक, दो चार छह और एक सात, सात मिल गया विषम संख्या। ऑप्शन नंबर डी हंड्रेड परसेंट सही जवाब हो गया। क्लियर आ गया समझ में? ऑप्शन नंबर डी हंड्रेड परसेंट सही जवाब है। ऑप्शन नंबर डी कितने बच्चों ने सही दिया? हे भगवान, केवल पचपन प्रतिशत बच्चा ही सही आंसर दे पाया है। आकांक्षा, अंजना, देसी बॉय, सुदामा, हरेंद्र, विजेंद्र, हरेंद्र और गौरव, जन्नत, प्रांजल, अंकिता, दिव्यांशी, ए के सैतालीस, नितिन, सुतर, राहुल, आदि, सुजीत, ऋतिक। बढ़िया, चलो आगे आ जाओ। अब एक इंपॉर्टेंट टॉपिक फिर से, प्राइम तथा कंपोजिट नंबर। हिंदी में कहा जाता है भाज्य तथा अभाज्य संख्या। भाज्य तथा अभाज्य संख्या, भाज्य तथा अभाज्य संख्या हिंदी में कहा जाता है। ठीक, क्या होता है भाज्य और अभाज्य क्या होती है? हिंदी में कहा जाता है केवल एवं केवल, केवल एवं केवल दो गुणनखंड हो, केवल और केवल दो गुणनखंड हो या केवल और केवल दो भाजक हो, केवल और केवल दो भाजक हो। इंग्लिश में only and only, only and only two factors, only and only two factors, one and itself, one and itself. One and itself का मतलब क्या हो जाता है? ऐसे संख्याएं जिसके केवल और केवल दो गुणनखंड हो, एक वो खुद और एक वन। वन एंड इटसेल्फ लिखा ना, तो वन एंड इटसेल्फ यानी कि खुद नंबर, ठीक। और दो से ज्यादा, दो से ज्यादा संख्याओं से भाजित हो, विभाजित हो, दो से ज्यादा संख्याओं से विभाजित हो, ठीक है। More than two factor, more than two factors, English में भी लिख लो चलो, मोर देन टू फैक्टर्स। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार सभी लोग कमेंट करना यार, मजा आ रहा है? मोर देन टू फैक्टर, ठीक। अब यहां पर एग्जाम्पल क्या होते हैं आपके? दो, तीन, पांच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस एंड सो ऑन। और यहां पर आपके एग्जाम्पल क्या होते हैं? चार, छह, आठ, नौ, दस एंड सो ऑन, ठीक। अब आपसे एक लप्पू सा क्वेश्चन पूछ लेते हैं, चलो यहीं पे लप्पू सा क्वेश्चन पूछ लेते हैं। स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा है? स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर कौन सा है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? बता दो जल्दी से, कमेंट में लाइन लगा दो, कमेंट में लाइन लगा दो, कमेंट में लाइन लगा दो। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? जल्दी से बताना बिना विलंब के। करेक्ट आंसर इज टू, याद रखेंगे आज के बाद। करेक्ट आंसर इज टू, क्योंकि वन जो है, वन जो है ना तो प्राइम है, ना तो प्राइम में आता है, ना तो कंपोजिट में आता है, यानी कि ना तो भाज्य है ना तो अभाज्य है। समझ गए? अब तो नहीं भूलोगे। सबसे छोटा प्राइम नंबर दो होता है। वन को ना तो प्राइम में रख सकते हैं ना तो कंपोजिट में। क्यों? क्योंकि दोनों ही डेफिनेशन में मैच नहीं करता।
यहां पे लिखा है प्राइम नंबर वो नंबर होते हैं जो केवल एक और खुद से डिवाइड होते हैं, यानी कि केवल और केवल दो फैक्टर होते हैं। तो वन का तो केवल एक ही फैक्टर है, वो खुद, और कोई है ही नहीं, एक ही फैक्टर हुआ। और यहां पे दो से ज्यादा फैक्टर, तो वो वाली कंडीशन वैसे भी सेटिस्फाइड नहीं कर रहा, तो हंड्रेड परसेंट आंसर कौन सा हो गया, छोटा नंबर टू होता है। वन ना तो प्राइम ना तो कंपोजिट। क्लियर? मजा आ रहा है? उसके बाद एक चीज और समझ लो, को प्राइम। को प्राइम क्या होते हैं? हिंदी में कहा जाता है सह अभाज्य। सह अभाज्य हिंदी में कहा जाता है सह अभाज्य। क्या होता है? दो संख्याओं का, दो संख्याओं का समूह जिनका एच सी एफ एक हो। दो संख्याओं का समूह जिनका एच सी एफ एक हो। इंग्लिश में set of two number, set of two number which have HCF is equal to one. ठीक है, कोई भी दो संख्या है, फॉर एग्जांपल दो कॉमा तीन, इनका एचसीएफ क्या है? इनमें कुछ कॉमन है ना, कुछ भी कॉमन नहीं है। जब वन कॉमन है तो एचसीएफ कितना हो गया, टू कॉमा वन, थ्री का एचसीएफ वन, यानी कि ये सहभाज्य संख्याएं हो गई। अच्छा, तीन और दस, तीन और दस, अब सोचो जरा, तीन और दस है ना, ये प्राइम नंबर है लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं है, ये प्राइम नंबर है लेकिन ये प्राइम नंबर नहीं है। जब ये प्राइम है ये प्राइम नहीं है तो इसे सहभाज्य कहेंगे या नहीं कहेंगे? बिल्कुल कहेंगे, क्योंकि डेफिनेशन में मैंने ये तो लिखवाया नहीं कि दोनों के दोनों नंबर आपके प्राइम होने चाहिए, आपस में प्राइम होने चाहिए, आपस में प्राइम होने चाहिए। तो तीन और दस, तीन और दस का कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, तो इसका मतलब तीन और दस का एचसीएफ भी वन हो जाएगा, तो यानी कि ये भी हो जाएंगे प्राइम। अच्छा, को प्राइम को कभी आपसे क्वेश्चन में ये भी कह सकता है relatively prime, relatively prime, relatively prime का भी मतलब सेम ही होता है, रिलेटिवली प्राइम का भी मतलब सेम ही होता है कि दोनों में एक दूसरे के रेस्पेक्ट में प्राइम हो, दोनों का कोई भी कॉमन फैक्टर ना हो। ठीक, ट्विन प्राइम क्या हो जाते हैं? ऐसे प्राइम नंबर का सेट जिनका बीच का अंतर दो होता है, तीन पांच, ठीक, ग्यारह तेरह, तो वो सारी चीजें इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो चीज मैंने आपको सिखा दी है। क्लियर? कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स में केवल लास्ट के तीन याद रखिएगा, सबसे ज्यादा जरूरी है, लास्ट के तीन सबसे ज्यादा जरूरी है। ठीक है, लास्ट के तीन, पहला वाला तो यही है कि केवल दो एक इकलौता सम और अभाज्य संख्या है। सबसे छोटा भाज्य संख्या चार होती है। पहली विषम अभाज्य संख्या, पहली विषम भाज्य संख्या सॉरी कितनी होती है? नौ होती है। ये पॉइंट जरूर याद रखने हैं। पहला पॉइंट क्या है कि अगर आप एक से लेके पचास तक की अभाज्य संख्याएँ गिनेंगे तो आपका आंसर आएगा पंद्रह। और इसको निकालने के लिए कोई फॉर्मूला नहीं होता, गिन के ही आप बता सकते हो, याद कर लोगे तो ज्यादा बेटर हो जाएगा। फिर अगर एक से सौ तक की अभाज्य संख्याएँ आपको निकालनी है तो टोटल कितनी हो जाएंगी? पच्चीस। एक से लेकर सौ तक अभाज्य संख्याएं पच्चीस होती हैं, एक से लेकर पचास तक अभाज्य संख्याएं पंद्रह होती हैं, और अगर एक से लेकर दो सौ तक कभी क्वेश्चन में यूज हो जाएगा तो फिर छियालीस अभाज्य संख्याएं होती हैं। इनको निकालने का कोई तरीका नहीं होता है, सीधे सीधे एक एक करके सारे नंबर को चेक करके फिर आप काउंट करते हो। ये आप एपीजीपी के फॉर्मूले लगा के नहीं कर सकते हैं। क्लियर? क्लियर समझ आ गया? तो अब इस पर आधारित करने हैं प्रश्न। वाह, चलो छोटू से क्वेश्चन का आंसर देखिए बताएंगे सभी लोग। इस छोटू से क्वेश्चन का आंसर देखिए बताएंगे सभी लोग। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सह अभाज्य? अब आप लोगों को क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है अगले आधे घंटे। Which of the following pairs is coprime? Coprime कौन से सह अभाज्य है, बताएंगे जल्दी से आंसर। और तुम लोग टीचर को मोटिवेट करने के लिए कुछ भी काम नहीं करते हो। हम कहते हैं कि क्लास में सौ से ऊपर तो कम से कम दिखने ही चाहिए रेगुलर, और तुम लोग वो भी हेल्प नहीं करते हो हमारी। इतने बढ़िया बढ़िया कॉन्सेप्ट तुम लोगों को सिखा रहे हैं, तुम लोग भी तो कुछ जिम्मेदारी बनती है ना बेटा लोग, नहीं बनती हो तो बताओ। कौन सा सह अभाज्य? एक सौ छप्पन, एक सौ छब्बीस, दो से दोनों डिवाइड हो जाते हैं। जिन बच्चों को तेईस और बानवे लग रहा है तो तेईस चौके बानवे होता है, ये भी गलत है। जिन बच्चे को चौबीस और तीन सौ इक्यावन लग रहा है, दोनों के दोनों नंबर तीन से डिवाइड होते हैं, तीन अट्ठे चौबीस, तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन, हटाओ। अठारह और पैंतीस कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ऑप्शन नंबर डी सही हो गया, खत्म बात। ऑप्शन नंबर डी खत्म बात, आ गया ना समझ में? ऑप्शन नंबर डी सही है। ऑप्शन नंबर डी छाछठ परसेंट, केवल सोलह बच्चे सही आंसर दे पाए। आकांक्षा, वॉकर, सुभाजीत, हरेंद्र, सितेश और सुतर जी, सुजीत, ए के फोर्टी सेवन, शुभम, सुदामा, खुशबू, सभी के आंसर सही। बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन शानदार सा, जल्दी से आंसर देंगे इसका भी, जल्दी से आंसर देंगे इस बेहतरीन से प्रश्न का, जल्दी इसका आंसर भी दे दो। क्या आंसर आ रहा है बताओ।
साठ से सौ के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? कुछ बच्चे दस बोल रहे हैं, कुछ बच्चे आठ बोल रहे हैं, कुछ बच्चे सात बोल रहे हैं और कुछ बच्चे आंख बंद करके तुक्का भी मार रहे हैं। कुछ बच्चे तो आंख ऐसे बंद है, क्वेश्चन भी नहीं पढ़ रहे, बस ए बी सी डी में आंसर दे रहे हैं, किसी ना किसी का तो सही हो ही जाएगा, है ना। वैम्पायर का मुझे ऐसा लग रहा है कि सही हो जाएगा। तो जरा आप दो पेज पीछे चले जाओ, क्या लिखा है? एक से पचास तक पंद्रह अभाज्य संख्याएं, एक से सौ तक पच्चीस अभाज्य संख्याएं, ठीक है, ये पॉइंट लिखा है। अब यूज करो यहां पे, आपको अच्छे से पता है कि एक से लेके पचास तक कुल पंद्रह अभाज्य संख्याएं होती हैं और आपको यह भी अच्छे से पता है कि एक से लेके सौ तक कुल पच्चीस अभाज्य संख्याएं होती हैं। जब आपको एक से पचास तक पता है, एक से सौ तक पता है, इसका मतलब आपको यह भी पता है कि पचास से सौ तक कुल दस अभाज्य संख्याएं होती हैं, ठीक है। आपको यह भी तो पता है ना कि पचास से लेके सौ तक कुल दस अभाज्य संख्याएं हो जाएंगी। जब पचास से लेके सौ तक दस अभाज्य संख्याएं हैं तो अगर हमको अगर हमको या तो आप साठ से लेके सौ तक गिन के निकालो, समय खराब करो, या फिर अगर आप पचास से लेके साठ तक की अभाज्य संख्याएं बता दो तो फिर दस में से माइनस कर देंगे, आपको पता चल जाएगा कि साठ से लेके सौ तक कितनी हो रही है। अगर बच्चा लोग आपको पचास से साठ पता चल जाएंगी, पचास से सौ आपको पता ही है, तो पचास से साठ वालों को माइनस कर दोगे तो आपको पता चल जाएगा ना कि आखिरकार साठ से सौ में कितनी होती है। चलो निकालते हैं। पचास से साठ में सबसे पहले बच्चा चेक करते हैं इक्यावन को, जो कि अभाज्य संख्या नहीं होती क्योंकि इक्यावन तीन से विभाजित होता है, ठीक। फिर आप बावन को तो चेक करने की बेवकूफी करेंगे नहीं, आप तिरपन को चेक करेंगे, तिरपन किसी भी नंबर से विभाजित नहीं होता तो तिरपन करेक्ट आंसर है। तिरपन के बाद चौवन को चेक करोगे नहीं, पचपन को चेक करोगे नहीं, छप्पन को चेक करोगे नहीं। कई बच्चे कहते हैं संतावन भी सर प्राइम नंबर है, इसी वजह से उनका आंसर सात आ रहा था। लेकिन जरा मेरे भाई ध्यान दो, क्या संतावन तीन से विभाजित नहीं होता? संतावन तीन से विभाजित होता है। तीन एकम तीन, तीन नम सत्ताईस, यानी कि संतावन भी प्राइम नंबर नहीं है। संतावन के बाद फिर आप चेक करेंगे 59 को, 59 प्राइम नंबर है, तो आपको कितने प्राइम नंबर मिल गए? मात्र और मात्र दो, मात्र और मात्र दो मिल गए। आ दस में से दो घटा दिया, करेक्ट आंसर कितना आ गया? आठ। डन है, ऑप्शन नंबर डी। सीख गए, मजा आ गया अच्छे से। ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम्स में खूब देखने को मिलते हैं number system के अंदर, खूब सारे, ठीक। क्लियर है कॉन्सेप्ट बच्चे लोग, सीख गए। संतावन कंफ्यूज कर दिया था, कोई बात नहीं, ऑप्शन नंबर डी अब ना होना, कंफ्यूजियाना नहीं, ठीक। वॉकर, वैम्पायर, राहुल, गोविंदा, ब्रजेंद्र और सुजीत, जन्नत, स्टुअर्ट लिटिल, यदुवंशी, सरोज कश्यप। बढ़िया, टॉप टेन बच्चों के नाम मैंने आपको बताए हैं। जरा अगला प्रश्न करके दिखाएंगे और इस बार तो बच्चा पूरा काउंट ही करना पड़ेगा। चलो जल्दी से काउंट करके बता दो। मानवेंद्र भैया नमस्कार, जल्दी से काउंट करके बता दो। बीस से लेके पचास तक कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? बीस से लेके पचास तक कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, जल्दी से बता दो।
या तो तुम 20 से 50 तक काउंट कर लो, या तो तुम 1 से 20 वालों को माइनस कर दो। तुम्हारी चॉइस, तुम्हारी मर्जी, तुम्हारी इच्छा, जो करना है कर लो बॉस। देखो 20 से लेके 50 तक आपको यह तो पता है ना कि 1 से लेके 50 तक कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं, 15। आप 1 से 20 तक जल्दी निकाल सकते हो मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से। बाकी आप अगर 20 से 50 डायरेक्टली निकालना चाहते हो तो ये तो आपकी इच्छा है, ठीक। आप जब 1 से लेके 20 तक निकालोगे तो आपको क्या मिलेगी, 2 3 5 7 9 नहीं होती, 11 होती है, 13 होती है, 15 नहीं होती, 17 होती है, 19 होती है। वाह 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 वाह, 1 2 3 4 5 6 7 8, कितनी आ गई, 8। 15 में से 8 घटाओगे, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, 7। ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब है। क्लियर? ऐसे अभाज्य संख्या निकाल दी जाती है, ऐसे अभाज्य संख्या के क्वेश्चन आते हैं। उम्मीद करता हूं सब बच्चे अब क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं इजीली। ठीक है भैया जी, समझ में आ गया है। किसी ने गलत आंसर तो नहीं दिया है, दिया जरूर होगा। ये देख लो, ए में भी चले गए, सी में भी चले गए, कहीं भी चले जाते हैं, जहां इनका मन होता है वहीं लुढ़क जाते हैं। ठीक, फलेश मौर्य का सबसे पहले सही, फिर राहुल प्रकाश का, फिर गोविंदा का, फिर हरेंद्र का, फिर वेम्पायर का, देसी का, सुभजीत का, वॉकर का, आकांक्षा का, जन्नत चंदा का, सुजीत का, सुतर का, नितिन का, अंजलि का। 14 बच्चों के नाम ले लिए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन करके दिखाओ भाई, एक और करते जाओ, सीख के मानोगे आज। हाँ जी, इस बार कंपोजिट नंबर पूछ रहा है, ध्यान देना। कंपोजिट नंबर पूछ रहा है, ध्यान देना। क्या भाज्य पूछ रहा है, बहुत ध्यान से ध्यान देना, बहुत ध्यान से ध्यान देना। ठीक है, चलो करो जल्दी से। कुछ ही हम 27 और 29 तक तो गए ही नहीं, हम 27 और 29 तक गए ही नहीं, हमने दूसरा तरीका लगा लिया, हमने मेहनत की ही नहीं। 1 से लेकर 20 तक निकालना ज्यादा आसान होता है ना, इसलिए। ठीक, आपने वहां से निकाला, वहां से निकालो, जैसी आपकी मर्जी। अभी तो आज तुम लोगों को place value and face value का भी क्वेश्चन कराने वाला हूं मैं, देखते जाओ तुम्हारी मैथ्स कितनी अच्छी करवाऊंगा, बिल्कुल बेसिक मेथड से। देखो 23 और 43 के बीच में कितनी भाज्य संख्या है, तो सबसे पहले कौन सी होगी, 24, 24 के बाद 25, 25 के बाद 26, 26 के बाद 27, 27 के बाद 28, 28 के बाद 30, 29 नहीं होती विभाजित, 30 के बाद 31 नहीं होती विभाजित, 31 नहीं होती विभाजित, 31 के बाद 32 होती है, 33 होती है, 34 होती है, 35 होती है, 36 होती है, 37 नहीं होती, 38 होती है, 39 होती है, 3 से विभाजित होती है, 39 के बाद 40 होती है, 41 नहीं होती, 41 नहीं होती, 42 होती है। इन दोनों के बीच के पूछे जा रहे थे। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15। करेक्ट आंसर कितना, 15, ऑप्शन नंबर सी हो गया। काउंट ही करना था और कोई मेथड यूज नहीं करना था, डायरेक्टली काउंट करके आंसर बता देना था बस। Option number C, option number C को जल्दी से सबमिट कर देंगे। पैंसठ percent Rahul, Jitendra, Walker, Desi boy, Jannat, Stuart Little, Anjali, Akanksha, Swati, Sudama, Soren. बढ़िया, नेक्स्ट नेक्स्ट फिर से काउंट करो, काउंट करते रहो जब तक तुम लोग प्राइम नंबर में 100% श्योर नहीं हो जाएगी। जल्दी से इस बार फिर से काउंट करके बताओ कि आखिरकार कितने होंगे। अब यहां पे भी बहुत गलतियां होती है, मैंने खूब देखा है क्वेश्चन में बच्चों को गलत करते हुए। जल्दी से यहां पर काउंट करके बता दो।
जल्दी। अब ये करके दिखाओ यार, सिंपल सा, 100 से लेके 120 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं होती हैं? सबसे पहले चेक करोगे 101 को, 101 के बाद किसको चेक करोगे? 103 को। ना तो 101 किसी से विभाजित होता है, ना तो 101 किसी से विभाजित होता है। सही बात, एकदम सही बात। हाँ जी, एग्जाम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, काउंट करना पड़ेगा। 104, 105, 106, 107 भी होता है, 107 भी होता है, 108, 109 भी होता है, 109 भी होता है, 110 नहीं होता, 111 नहीं होता, 111 3 से विभाजित होता है। याद रखिएगा 111 जो है वो 3 से विभाजित होता है, तो 12 नहीं होगा, 113 होगा, 113 होगा, 114 नहीं होगा, 115 नहीं होगा, 116 नहीं होगा, 117। याद रखिएगा 117 जो नंबर लिख रहे हैं वो 13 से डिवाइड होता है, 13 से डिवाइड होता है। 118 नहीं होगा, 119 भी नहीं होगा, याद रखिएगा 119 भी आपका 7 से विभाजित होता है, 7 एकम 7, तो 119 भी नहीं होगा। तो बस इतने ही मिले, 1 2 3 4 5, कितने मिले? केवल और केवल 5, ऑप्शन नंबर सी। कितने लोगों ने गलत आंसर दे दिया? 7 दे दिए। इंग्लिश में भी तो पढ़ा रहे हैं बेटा, इंग्लिश हिंदी दोनों ही लैंग्वेज में तो करवा रहा हूं, दोनों ही लैंग्वेज में करवा रहे हैं। 7 आंसर दे दिए। कई बच्चों ने 117 को काउंट किया, 113 को काउंट किया, 111 को, सॉरी, कई ने 111 को भी काउंट किया, 117 को भी काउंट किया, 119 को भी काउंट किया। तीनों के तीनों प्राइम नहीं होते, तीनों के तीनों प्राइम नंबर नहीं होते। समझ में आया? 111 3 से डिवाइड है, 117 13 से डिवाइड है, 13 9 जा 117 होता है। 7 से ये नंबर भी डिवाइड होता है, 7 से डिवाइड करोगे या 17 इंटू 7 करोगे तो 119 होता है। और कर लो गलत, ठीक। अरे भैया पहले तो तीन से डिवाइड हो जाता है ना, वो अगर 37 तो बाद में पहुंचोगे, 37 तो बाद में पहुंचोगे, पहले तो तीन से डिवाइड कर दो, बाद में पहुंचोगे ना 37 तक। तो केवल 16% बच्चे ही सही आंसर दे पाए इस बार। राहुल प्रकाश, खुशबू, वैम्पायर, कपिल और शुभम, कम बच्चे आंसर दे पाए, ज्यादातर लोगों के गलत आंसर आ गए इस बार, है ना। नेक्स्ट, मैंने कहा था ना मैं प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू पे भी चीजें सिखा दूंगा तुम लोगों को, क्योंकि कभी-कभी ऐसे आसान से क्वेश्चन भी आप गलत करके आते हैं। तो जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर देके बता दो सभी लोग। कल डिविजिबिलिटी पढ़ेंगे, कल नहीं सॉरी परसों डिविजिबिलिटी पढ़ेंगे मंडे को। बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन, लेकिन ये भी सीखना जरूरी होता है, ऐसे भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ध्यान से पढ़ेंगे। What is the difference between the place value and face value of the number 5 in this? Place value क्या होती है, फेस वैल्यू क्या होती है? प्लेस वैल्यू वो होती है उस प्लेस की वैल्यू जहां पे वो नंबर रखा हुआ है, और फेस वैल्यू तो वही जिसके बारे में आपसे पूछा जा रहा है। Place value and face value ध्यान से समझेंगे।
तो जब आपसे फाइव के प्लेस वैल्यू पूछी जा रही है तो आपको सिंपल सा काम यह करना होता है, फाइव लिखिए, फाइव लिखिए और फाइव के बाद जितने प्लेस आ रहे हैं उतने जीरो लगा दीजिए। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार लगा दिए, बस इतना सा काम है। और जब आपसे अंकित मान यानी कि फेस वैल्यू पूछी जा रही है तो फेस वैल्यू तो भैया वही होती है और कुछ होती नहीं है। माइनस करवा रहा था, माइनस करवा दिया तो यहां पे पांच बचा, यहां पे नौ बचेगा, नौ बचेगा, नौ बचेगा, चार बचेगा, उनचास हजार नौ सौ पंचानवे। ऑप्शन नंबर डी एकदम सही जवाब है। प्लेस वैल्यू का मतलब वही वैल्यू जहां पे वो रखी हुई है। तो पांच कौन से स्थान पे, बचपन में पढ़ा था इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख पढ़ा था। इंग्लिश में क्या पढ़ा था? Unit place, tenth place, hundred place, thousand place, वही चीज है यहां पर भी। तो पांच जो है वो हमारा कौन सी जगह पे है? फिफ्टी थाउजेंड वाली जगह पे है। माइनस कर दिया, आंसर आ गया। छोटी सी चीज थी बच्चों वाली, है ना, लेकिन सिखानी पड़ती है क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो आंसर अभी भी नहीं आते। ये देखो, हमको तो पता है हंड्रेड परसेंट तो आंसर अभी भी नहीं आएंगे, सेवेंटी नाइन परसेंट लोगों के ही आंसर आ पाए थे, बढ़िया, लेकिन तेईस बच्चों के आंसर आए थे, ये अच्छी बात है। तो वॉकर, दीपक, आशुतोष, उत्तम, गोविंदा, तुक्का, तुक्का गैंग, वाह वाह, स्टुअर्ट लिटिल, अंजलि, सुमंता, संजीत, जन्नत, सुदामा, राहुल, हरेंद्र, स्वाति, राफेल, विमान, ए के सैतालीस, सीख गए। चलो एक और करके बताना। number system के बेसिक में ये जरूर सीख लेना, जरूर है, बहुत छोटी सी चीज, लेकिन कई बच्चे आज भी गलतियां करते हैं। चलो इसको बताओ जल्दी से। क्लास में सौ का आंकड़ा पार कराने के लिए सभी बच्चे थोड़ी सी हिम्मत लगा दें, सभी बच्चे थोड़ा सा मिल के सपोर्ट कर दें, तो क्लास को सौ के पार पहुंचने में समय नहीं लगेगा, आप लोग चाहेंगे तो। और अगर मैं अच्छा ना पढ़ा रहा हूं तो मत करना, ठीक, मेहनत कर रहा हूं ना तुम्हारे लिए। देखो इस बार क्या है, इस बार क्या है बच्चा लोग, देख लो क्या है, तुम ही लोग देख लो, हमें क्या देखने की जरूरत है। तीन के अंकित मान, तीन का अंकित मान तो तीन ही होगा, स्थानीय मान तो फिर से तीन लिखा, एक दो तीन चार, चार जीरो चिपका दिए। चार जीरो चिपकाने के अलावा उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद अंकित मान कितना हो जाएगा तीन, उठाकर ऐड कर दोगे तीन ट्रिपल जीरो तीन, तीन ट्रिपल जीरो तीन, तीन ट्रिपल जीरो तीन। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, हो गया क्लियर, बहुत बढ़िया। ऑप्शन नंबर बी को सबमिट कर दो। ऑप्शन नंबर बी 80% लोगों का सही आंसर आ रहा है। वॉकर, आकांक्षा, फटाफट, स्टुअर्ट लिटिल, सुदामा, सुमंता, देसी बॉय, कपिल, आशुतोष, सुभाजीत, बढ़िया। ओके, कुछ फॉर्मूले हैं बच्चा लोग, जरा इनको नोट कर लो, तुम्हारे काम आएंगे बहुत ज्यादा। ये कुछ फॉर्मूले हैं, इनका स्क्रीनशॉट ले लो, वरना पीडीएफ तो मैं दे ही दूंगा। क्या है? प्रथम एन प्राकृतिक संख्याएं, पहला वाला क्या लिखा हुआ है? प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग।
ये अभी भी काम आएंगे और औसत चैप्टर में भी काम आएंगे। औसत चैप्टर में भी ये बहुत ज्यादा काम आएंगे। प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का योग, प्रथम एन सम संख्याओं का योग, प्रथम एन विषम संख्याओं का योग, प्रथम एन संख्याओं के वर्गों का योग और प्रथम एन संख्याओं के घनों का योग। बाकी आपको पीडीएफ तो मिल ही जाएगा, तो नोट करने की जरूरत नहीं है, ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा। और जब आपका योगफल क्लियर हो जाता है तो एवरेज भी क्लियर हो जाता है, इसीलिए कह रहा हूं कि ये आपका एवरेज में भी काम आएगा। अभी कुछ छोटा सा क्वेश्चन बचा है, एक क्वेश्चन यूपीएसआई का मैं पढ़ाता हूं हमेशा, तो जरा इस छोटे से क्वेश्चन का आंसर देके बताओगे? अभाज्य लिख लेना, अभाज्य लिख लेना। चलो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ रहा है? सौ ना पार करा पाए। हाँ, इतनी मेहनत से पढ़ाओ, इतना अच्छे से पढ़ाओ, दुखी कर देते हो तुम लोग, मन दुखी कर देते हो। कोई ना बच्चा लोग। चलो उत्तर बताओ जल्दी से इसका, बिल्कुल छोटा सा क्वेश्चन है। चलो इसका आंसर तो सभी लोग दे ही रहे हैं, पोल लगा तो है यार। कौन सी अभाज्य है? उनतालीस तीन से डिवाइड, इक्यावन तीन से डिवाइड, सत्ताईस तीन से डिवाइड, केवल सैंतालीस ऐसी है जो किसी से विभाजित नहीं होती। ऑप्शन नंबर ए सही है। सत्तासी प्रतिशत बच्चों ने इस बार सही आंसर दिया, बढ़िया। पैंतीस बच्चों ने, सबसे अच्छी बात यह है कि पैंतीस बच्चों ने सही आंसर दिया, well done. Walker, Deepak, Ashutosh, Kuchi, Sudama, Sapna, A K forty seven, Desi boy, Rahul, maths by Yadav ji, Sumanta, फटाफट बढ़िया। नेक्स्ट, अब देखो आरआरबी ग्रुप डी में कितना हलवा सा क्वेश्चन पूछा गया था, जो मैंने तुम लोगों से पहले ही पूछा था, पहले ही पूछा था, जो एक हलवा सा क्वेश्चन पूछा गया था। पीडीएफ आप लोगों के घर पे भिजवा दें, आप लोग कहो तो। कुछ बच्चे पूछ रहे हैं पीडीएफ कहां पाया जाता है। पीडीएफ जो है कहो तो आप लोग के घर के एड्रेस पे भिजवा दिया जाए, अगर आप लोग कहो तो, वरना फिर पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से उठाना पड़ेगा। टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, हमारे ही नाम से, उस ग्रुप से आपको पीडीएफ उठाना पड़ेगा, तब जाके आपको पीडीएफ मिलेगा। घर पे तो नहीं भिजवा पाएंगे, बहुत खर्चा हो जाएगा, तुम लोग के सबों के घर पे कोरियर, कोरियर करवाएंगे अगर तो बहुत खर्चा हो जाएगा, फिर सबके नाम घर का एड्रेस चाहिए होगा, मान लो किसी का घर आसपास पड़ रहा होगा तो फिर हो सकता है चाय पानी पे हम पहुंच जाएं, इसलिए पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप पे ही दिलवा देंगे, अलग से कुछ नहीं करेंगे, ठीक। पार्सल करवा दें सबको। सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? दो। आरआरबी ग्रुप डी में पूछा भी गया था। ओके, तो आज की सेवा यहीं पे समाप्त कर दें।
ऑप्शन नंबर सी। आज तुम लोगों ने गलत किया, सौ बच्चे नहीं पहुंचे क्लास में। वॉकर डेसी बॉय इक्कीस सैंतालीस, सुभाजीत, कितने बच्चों ने आंसर दिया? उनतीस। हे भगवान, अभी भी किसी ने वन आंसर दिया था, अभी भी ने किसी ने वन आंसर दिया था। देखिए जरा क्या आंसर दिया है, किसी ने वन जीरो आंसर दिया। वाह, जीरो को भी प्राइम बना दिए, जीरो को भी प्राइम बना दिए। उसके बाद कुछ बच्चे वन को बना दिए, कुछ बच्चे ती-, तीन को बना दिए। मतलब क्वेश्चन तो पढ़ लिए होते यार, क्वेश्चन भी नहीं पढ़ रहे हैं बच्चे लोग। कुछ बच्चे जीरो आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे वन आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे तीन आंसर दे रहे हैं। तुम लोग को ना समझ में आया कि प्राइम नंबर किसे कहते हैं? इसे कहते हैं मेहनत पे पानी फेरना। पूरी क्लास इतने बढ़िया से समझा दी, एक एक क्वेश्चन सारी चीजें समझा दी, उसके बाद इतने बदतमीज हो तुम लोग, इतने शैतान हो तुम लोग, इतने पापी लोग हो तुम लोग कि बस क्वेश्चन भी नहीं पढ़ रहे कि लिखा क्या है। बस जैसे ही क्वेश्चन चेंज हुआ, कुछ बच्चों ने जीरो आंसर दे दिया, कुछ बच्चों ने ऑप्शन नंबर भी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्वेश्चन भी नहीं पढ़ा, इन्होंने सीधे ऑप्शन में आंसर दिया है ए बी सी डी, बस क्वेश्चन क्या है पूछ ही नहीं रहा, हमसे मतलब ही नहीं है। इतने शैतान हो चुके हो तुम लोग। चलो कोई बात नहीं, ठीक है। तो आज आप लोगों ने क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स पढ़ लिया, रेशनल इरेशनल पढ़ लिया, प्राइम एंड कंपोजिट पढ़ लिया, प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी कर लिए। धन्यवाद सभी बच्चे। अगर इस क्लास की पीडीएफ चाहते हैं तो हमारी class maths by Sujauddin sir, maths by Sujauddin sir Telegram group को ज्वाइन करेंगे, वहां पे अब भी हम इस क्लास की पीडीएफ अपलोड कर देंगे। ठीक, मैथ्स बाई यादव जी का नाम ले लो, मैथ्स बाई है, बताओ मैथ्स बाई, हम मैथ्स बाई सुजाउद्दीन सर कह रहे हैं, ये मैथ्स बाई जाने क्या बता रहे हैं। Sutar, Walker, Sudama, Rahul, little, Desi boy, Akanksha, Sujeet, Jannat, Ankita, Pranjal, Swati, A K forty seven, सभी की रैंक अप हुई है आज। बढ़िया, अच्छा कर रहे हो आप लोग। ऐसे ही डेली पढ़ते रहोगे, हम इसी प्यार से आप लोगों को डेली मैथ्स पढ़ाते रहेंगे और सारी चीजें आप लोगों को बढ़िया तरीके से सिखाते रहेंगे। थैंक यू सो मच, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। बाय बाय, टाटा, जय हिंद।